नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपसे हमारे पुलिस और न्यायालय के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, आप लोगों के आसपास, आपके घर, आपके पड़ोस में यदि कोई ऐसी घटना घटे जैसे चोरी, रॉबरी या लूटपाट, आपसी झगड़ा या कोई भी गैर कानूनी कार्य हो, तो आप हमारे पुलिस बल और न्याय के लिए न्यायालय की सहायता ज़रूर लेंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम बात करेंगे द पुलिस। हमारे संसद द्वारा जो भी कानून बनाया जाता है उसे ठीक से और प्रभावी ढंग से लागू करने की आवश्यकता होती है और इस कार्य को करने के लिए हमारी सरकार विभिन्न एजेंसियों की मदद लेती है और इस तरीके से यह सभी कानून प्रवर्तन सरकार की विभिन्न एजेंसियों के द्वारा किया जाता है। हमारी पुलिस विभाग प्राथमिक कानून प्रवर्तन एजेंसी है। अपराध को रोकने के लिए, अपराध की जांच करने और कानून को बनाए रखने की जिम्मेवारी हमारे पुलिस की है। अब चलिए बात करते हैं hierarchy of police officers, police अधिकारियों का पदानुक्रम। एक जिले को पाँच या छः उप विभाजनों में विभाजित किया जाता है। अब हम आपको बताते हैं the police hierarchical setup at the district level. तो सबसे ऊपर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस यानी कि SP होते हैं, जो कि इंचार्ज होते हैं पूरे डिस्ट्रिक्ट के, इंचार्ज ऑफ ए डिस्ट्रिक्ट। उनके अंडर में आते हैं additional superintendent of police ASP, उनके अंडर में आते हैं deputy superintendent of police DSP, जो कि in charge of sub division of a district होते हैं। उनके नीचे आते हैं इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस, जो कि in charge of police station होते हैं। उनके अंडर में आते हैं सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस यानी कि SI, जो कि इंचार्ज ऑफ होते हैं छोटे पुलिस स्टेशनों के। उनके अंडर में आते हैं assistant sub inspector of police ASI, और ASI के नीचे आते हैं हेड कांस्टेबल। हेड कांस्टेबल के अंडर आते हैं कांस्टेबल्स, और कांस्टेबल्स के अंदर आते हैं चौकीदार। तो ये हुआ हायरार्की ऑफ पुलिस ऑफिसर्स। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब हम बात करेंगे Guidelines for the police, police के लिए दिशा निर्देश। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पुलिस के लिए अलग से दिशा निर्देश बनाए गए हैं? दोस्तों, हमारी पुलिस तो कानून के ऊपर है नहीं, इसलिए जांच कानून के मुताबिक ही किया जाना चाहिए। दोस्तों, पुलिस के लिए आचार संहिता में कहा गया है, पुलिस को भारत के संविधान का पालन करना चाहिए। हमारे संविधान के द्वारा जो अधिकार नागरिक को दिए गए हैं, जैसे शिक्षा का अधिकार, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाने का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और संवैधानिक अधिकार, उसका पुलिस को सम्मान करना चाहिए। दोस्तों, हमारे माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने भी पुलिस को सुरक्षा देने के लिए कुछ दिशा निर्देश जारी किया है। इन दिशा निर्देशों में से कुछ दिशा निर्देश हैं, जैसे कि पुलिस को आरोपी व्यक्ति की हिरासत का स्थान तथा समय को नोट करना चाहिए, और यदि आरोपी का रिश्तेदार उनके साथ न हो तो पुलिस को कानून सहायता संगठन के माध्यम से उसको सूचित करना चाहिए। गिरफ्तारी के तुरंत बाद आरोपी को उसके गुनाह और अधिकारों के बारे में अवगत कराया जाना चाहिए। हमारे संविधान के अनुच्छेद 22 कुछ मामलों में गिरफ्तारी और नज़रबंद की सुरक्षा के संबंध में कुछ अधिकारों की गारंटी देता है। इस तरह से कुछ अधिकार हैं, जैसे कि पहला, गिरफ्तारी के समय गिरफ्तारी के कारण के बारे में सूचित किया जाने का अधिकार, अपने पसंद के वकील द्वारा बचाव का अधिकार। तीसरा, गिरफ्तारी के 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के सामने पेश होने का अधिकार। इस तरह का अधिकार हमारे पास होता है, लेकिन अक्सर हमें यह मालूम नहीं होता या इसकी जानकारी नहीं होती। यह जानना बहुत ही आवश्यक है। आइए अब हम FIR यानी कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट के बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों, आप लोगों ने FIR का नाम अक्सर सुना होगा। लोग आपस में विवाद होने पर FIR करते हैं या किसी भी कोई भी उनको केस करना हो तो सबसे पहले FIR करते हैं। आइए चलिए इस पर हम विचार विस्तार से चर्चा करते हैं।
पुलिस अधिकारी द्वारा ड्यूटी पर दर्ज किया जाता है FIR को, जो ड्यूटी पर पुलिस अधिकारी होते हैं उनके द्वारा दर्ज किया जाता है। यह रिपोर्ट पीड़ित द्वारा लिखवाया जाता है। यह अपराध के विषय में विस्तार में लिखा जाने वाला एक रिपोर्ट है। इसी के आधार पर पुलिस अपनी जांच शुरू करती है। अब चलिए जानते हैं कि FIR कहाँ दर्ज करवाई जाती है। तो हम आपको बता दें कि FIR संबंधित क्षेत्र के पुलिस स्टेशन में FIR दर्ज की जा सकती है, जिसके अधिकार क्षेत्र में FIR अपराध हुआ है। इसके प्रभारी अधिकारी या असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के पास अब FIR दर्ज किया जाना चाहिए। अब चलिए जानते हैं कि FIR कैसे दर्ज किया जाना चाहिए। FIR दर्ज करवाने के लिए एक उचित प्रक्रिया इस प्रकार से है। फर्स्ट, मुखबिर यानी कि इन्फॉर्मेंट पुलिस स्टेशन में ऑफिसर इंचार्ज से मिलता है और घटना का क्रम बताता है। फिर उसके बाद अधिकारी शिकायत लिखता है और उस पर मुखबिर यानी कि इन्फॉर्मर द्वारा हस्ताक्षर किया जाता है। और फिर तीसरा, दी गई जानकारी एक पुस्तक में लिखी जाती है जो कि अधिकारी के पास रखी जाती है। और फिर चौथा, FIR की एक प्रति मुखबिर को दी जाती है। अब बताते हैं कि FIR में क्या-क्या लिखाता है। FIR में यह विवरण यह यह विवरण लिखा जाता है। सबसे पहला, अपराध का अनुमानित समय और दिनांक। अपराध घटित होने का दिनांक और अनुमानित समय और सूचित करने का समय और दिनांक, ये सभी लिखे जाते हैं। दूसरा, वह स्थान जहां अपराध हुआ हो। तीसरा, शिकायतकर्ता का नाम व पता। चौथा, यदि कोई संदिग्ध हो तो उसका नाम व पता। पांचवा, अपराध का वर्णन। छठवां, चोरी करने पर चोरी किए गए सामान का विवरण। और सातवां, कानून का वह भाग जो अपराध पर लागू होता है। तो इस प्रकार से FIR लिखा जाता है। अब चलिए बताते हैं कि यदि कोई प्रभारी अधिकारी FIR दर्ज करने से मना करे तो क्या करें। यदि ऑफिसर इंचार्ज प्रभारी अधिकारी FIR दर्ज करने से मना कर दे तो पुलिस अधीक्षक SP को पोस्ट करके उनको पोस्ट के माध्यम से लिखित रूप में FIR को भेजा जा सकता है। यदि SP आश्वस्त कन्वीनियंस कन्वीनियंस्ड हैं तो इस तरह की जानकारी से यदि पता चलता है कि अपराध हुआ है तो वह या तो स्वयं मामले की जाँच करेगा या करेगी, या किसी पुलिस अधिकारी को जाँच करने के लिए कहेगा या कहेगी, जो कि उसके अधीनस्थ में काम करता है। अब हम आपको बताते हैं FIR पर सुप्रीम court के निर्देश। अब चलिए जान लेते हैं कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय का FIR पे क्या निर्देश है। तो पहला, अपराध की सूचना मिलते ही FIR दर्ज की जानी चाहिए। दूसरा, जाँच शुरू करने से पहले संबंधित पुलिस अधिकारी को यह आकलन लगा लेना चाहिए कि वास्तव में क्या कोई अपराध हुआ है। तीसरा, FIR संबंधित पुलिस स्टेशन में दर्ज होनी चाहिए। यदि अपराध संबंधित पुलिस स्टेशन के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है, तब भी FIR दर्ज किया जाना चाहिए। हालाँकि FIR को जल्द से जल्द संबंधित पुलिस स्टेशन में भेज दिया जाना चाहिए। अब हम आपको आगे बताते हैं आपराधिक न्याय की प्रक्रिया क्या है। हम जानते हैं कि एक न्यायालय अपने आप से कोई काम नहीं करती है, केवल और केवल अगर कोई पीड़ित अदालत के समक्ष अपील करता है तभी न्यायालय न्याय दे सकती है। सिविल केस और आपराधिक केस की सुनवाई का प्रक्रिया अलग-अलग है। उदाहरण के लिए पारिवारिक और संपत्ति विवाद के मामले में शामिल पक्षों के माध्यम से सिविल अदालत का रुख किया जाता है और अदालत मामले को सुलझाती है। हालाँकि आपराधिक मामलों में निम्नलिखित प्रक्रिया अपनाई जाती है। पहला, पीड़ित FIR दर्ज करवाता है। दूसरा, FIR दर्ज होने के बाद पुलिस जाँच शुरू करती है। पुलिस अपराध स्थल की जाँच करती है, गवाहों से सवाल करती है, बयान दर्ज करती है, खोज करती है और सभी सबूत इकट्ठा करती है। पुलिस संदिग्धों से पूछताछ भी करती है और ज़रूरत पड़ने पर गिरफ्तार भी करती है।
तीसरा, जांच के बाद यदि पुलिस अपराधी के खिलाफ पर्याप्त सबूत इकट्ठा कर लेती है तो वह उसे गिरफ्तार करती है और मजिस्ट्रेट की अदालत में चार्जशीट दाखिल करती है। चौथा, चार्जशीट के दाखिल होने के बाद कार्रवाई शुरू होता है। आरोपी को अपना बचाव करने का अवसर दिया जाता है। वह मामले का बचाव करने के लिए अपनी पसंद का वकील रख सकता है। इस वकील को बचाव पक्ष के वकील के रूप में जाना जाता है। और शिकायतकर्ता के मामले को प्रस्तुत करने वाले वकील को सरकारी वकील के रूप में जाना जाता है। भारत में एक व्यक्ति को अदालत में दोषी साबित होने तक निर्दोष माना जाता है। यदि अदालत अभियुक्त को दोषी पाती है तो उसे सजा देती है। सजा की मात्रा प्रकृति और अपराध की गंभीरता पर निर्भर करती है। अब आगे आपको बताते हैं रोल ऑफ डिफेंस लॉयर, रक्षा वकील की भूमिका क्या होती है। अभियुक्त द्वारा नियुक्त बचाव पक्ष अभियुक्त की ओर से मामले को प्रस्तुत करता है। बचाव पक्ष के वकील गवाहों से सवाल पूछ सकते हैं और अभियुक्त को निर्दोष साबित करने के लिए बचाव पक्ष के वकील अदालत में गवाह को बुलाने के लिए भी कह सकते हैं। इस प्रकार एक अभियुक्त को निष्पक्ष सुनवाई के माध्यम से अपने बचाव का पूरा अवसर दिया जाता है। न्यायाधीश मामले के दोनों पक्षों से सुनने के बाद निष्पक्ष निर्णय पारित करता है। अब हम आपको बताते हैं रोल ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर, लोक अभियोजक की भूमिका। सरकारी वकील अभियुक्त की शिकायतकर्ता के मामले को प्रस्तुत करता है और वह राज्य द्वारा नियुक्त किया जाता है। सरकारी वकील अभियुक्त को दोषी साबित करने के लिए अदालत के सामने सभी तथ्य, सबूतों और गवाहों को प्रस्तुत करता है। तो ये रहा द पुलिस एंड court. यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video. धन्यवाद।